दोस्तों आपका अपने Student Group चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों फाइनली जो है कि B.A 3rd year grih vigyan का पार्ट नंबर 6 जो है कि आ चुका है। अगर आपने first, second, third, fourth and five part नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से भी जा कर के जो है कि सभी पार्ट को एक एक करके देख सकते हैं। तो आइए अब पार्ट नंबर 6 स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आज क्या सवाल आपसे पूछा जाएगा, भाषा का विकास से जुड़े कुछ सवाल। ठीक है दोस्तों, तो आइए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहला सवाल आपका है कि निम्नलिखित में से कौन बोलने के दोष वाले बालक हैं? तो क्या होगा आपका उपरोक्त सभी, यानी कि अशुद्ध उच्चारण, आवाज की समस्या और हलकलाना, यानी कि दोस्तों आपका उपरोक्त यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला सवाल है आपका हो जाएगा कि शाब्दिक यानी कि शाब्दिक तर्क किस जथता के अंतर्गत आता है? किस जथता के अंतर्गत आता है? तो किसके अंतर्गत आता है? आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, वाचिक योग्यता के अंतर्गत। ठीक है, उसके बाद दोस्तों अगला सवाल आपका है कि भाषा विकास की अंतिम अवस्था है, तो क्या है? शुद्ध उच्चारण। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपका अगला सवाल है कि निम्न में से यानी कि निम्न में से कौन संज्ञानात्मक विकास की विशेषता है? तो कौन है? ए और बी आपका दोनों सही होगा। तो आपको इस पर ट्रिक नहीं लगाना है, आपको सी वाले पे ही ट्रिक लगाना है। क्वेश्चन को भी अच्छे से पढ़ना है आपको, और चारों विकल्प जो दिया हुआ है चारों विकल्प को भी आप अच्छे से देखिए। ठीक है, पांचवा देख लीजिए, वाणी दोष किससे संबंधित है? तो किससे है? उपरोक्त सभी। वाणी यानी कि जो हम बोलते हैं इसे भी वाणी कहा जाता है। तो आवाज़ की समस्या, अशुद्ध उच्चारण और हलकलाना, यानी कि आपसे सवाल लिख के पूछा जाएगा, घुमा फिरा के पूछा जा सकता है। ठीक है दोस्तों, आपको अच्छे से आंसर और क्वेश्चन देखना है। अगला सवाल देखिए कि मूलभूत आवाजों, मूलभूत आवाजें जो किसी भी शाखा को बनाती हैं का अध्ययन कहलाता है, तो क्या होगा? आकृति विज्ञान। ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, भाषा के सिद्धांत हैं, भाषा के सिद्धांत हैं, तो क्या है? ऑप्शन नंबर बी अनुकरण की प्रणाली। ठीक है, अगला सवाल आप देखिए कि इंडोमार्फिक व्यक्ति की शारीरिक बनावट होती है, तो क्या होती है? गोल मटोल होती है। अगला सवाल है, लंबाई के विकास को, लंबाई के विकास को प्रभावित करने वाली ग्रंथि कौन सी है? तो कौन सी है? तो आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला सवाल है कि शारीरिक रचना के प्रकार होते हैं, तो कौन होते हैं? उपयुक्त आपका यहाँ से सही हो जाएगा। अगला सवाल है कि भाषा की छोटी इकाई है, तो क्या है? मॉर्फीम। ठीक है, अगला सवाल देखिए कि भाषा विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं, तो क्या हैं? स्वास्थ्य, परिवार का आकार, लिंग, यानी कि उपयुक्त सभी। अगला सवाल है कि इनमें से बोलने का दोष नहीं है, तो क्या नहीं है? तेज बोलना।
अगला सवाल आपका है कि भाषा का सिद्धांत है, तो क्या है? उपयुक्त सभी। आपको विकल्प चारों पढ़ लेना है, ठीक है, मैं आंसर आपको वो नहीं दे रहा हूँ। अगला सवाल देखिए कि बल यानी कि बल बलाना प्रक्रिया है, तो क्या है? भाषा की विकास। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपका अगला सवाल आता है कि शिशु पालन का संबंध निम्नलिखित में से किससे होता है? तो किससे होता है? विभिन्न संसाधनों या संस्थाओं से, यानी कि विभिन्न साधनों या संस्थाओं से। उसके बाद आपका अगला सवाल देखिए कि शिशु पालन का संबंध विभिन्न साधनों या संसाधनों से होता है, जिसमें प्रमुख प्राकृतिक जो है कि साधन या संसाधनों पर विचार कीजिए। तो कौन सा होगा आपका? यहाँ पे चार विकल्प दिया हुआ है, उसके बाद इसमें ट्रिक लगाना है, तो आपका जो है कि ऑप्शन नंबर बी सही होगा, सेकेंड और थर्ड वाला, खेल समूह और भाषा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद थोड़ा सा मैं इसको जूम कर देता हूँ, आपको अच्छे से दिखेगा। तीसरा सवाल देखिए कि बच्चों के पालन पोषण की शताब्दी शैली कौन सी है? तो कौन सी है? तो आपका जो है कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, पाँच दो और चार, पाँच दो और चार आपका सही होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका सी यहाँ पे ट्रिक लगाना होगा। ठीक है, अगला सवाल देखिए कि निम्न कथनों में कौन सही है? तो कौन सही है? आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही होगा। अगला सवाल है कि शिशु पालन के ज्ञान से क्या लाभ है? तो क्या लाभ है दोस्तों? तो आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद आपका अगला सवाल आ जाता है कि शिशु पालन के ज्ञान से क्या लाभ है? तो क्या लाभ है? तो आपका ए बी और सी सही है, यानी कि आपका उपयुक्त सभी का ऑप्शन मिलता है अगर, तो उपयुक्त सही पे ही इसमें टिक लगाएंगे। ठीक है, आपका अगला सवाल है कि शिशु पालन के अंतर्गत कौन कौन सी बातें शामिल हैं? कौन कौन सी बातें शामिल हैं दोस्तों? तो आपका जो है कि उपयुक्त सभी आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे देखिए डी सही होगा। उसके बाद आपका अगला सवाल आ जाता है कि शिशु को दिए जाने वाले पूरक भोज्य पदार्थ हैं, तो क्या है? आपका उपयुक्त सभी पे ऑप्शन ट्रिक लगाना होगा। ठीक है, अच्छे से पढ़ के। ठीक है, अगला सवाल देख लीजिए कि बच्चों के पालन पोषण के आयाम हैं, तो क्या है? उपयुक्त सभी। अगला सवाल देखिए कि बच्चों के पालन पोषण के आयाम हैं, तो क्या है दोस्तों? इनमें से कोई नहीं, यहाँ से देख लीजिए। ठीक है, सेम क्वेश्चन पूछा लेकिन आपको आंसर कैसे दिया हुआ है उसको आपको देखना होगा। ठीक है ना, उसके बाद आपका अगला सवाल आ जाता है कि बच्चों का पालन पोषण प्रभावित होता है उपयुक्त तीनों से। ठीक है दोस्तों, माता पिता का स्वभाव से प्रभावित होता है, माता पिता का सामाजिक स्तर से और संस्कृति से जो है कि प्रभावित, यानी कि उपयुक्त तीनों यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आपको डी पे ट्रिक लगाना होगा। अगला सवाल देखिए कि निम्न में, निम्न में कौन सा से कथन सही है? तो कौन सा से कथन सही है दोस्तों? तो आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद आपका अगला सवाल आ जाता है कि शिशु को पहले दिन से ही स्नान पान कराना आवश्यक है, क्योंकि, क्योंकि उपयुक्त सभी आपका ए, बी और सी सही होगा। तीनों अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ठीक है, अगला सवाल देखिए कि निम्न कथनों में कौन सही है? तो कौन सही है? आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद आपका अगला सवाल है कि निम्न में, निम्न में कौन सही है आपको बताना है। उपयुक्त दोनों सही है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे एक और दो सही है। आपका अगला सवाल आ जाता है कि निम्न में कौन सही है। ठीक है दोस्तों, तो उपयुक्त दोनों ए और बी सही है। ये बच्चों के जो है कि पालन से पूछा जा रहा है सवाल। ठीक है दोस्तों, अगला सवाल देखिए कि बच्चों के चरित्र, बच्चों के चरित्र विकास के लिए निम्न में किन सूत्रों का पालन करना चाहिए? तो फर्स्ट एंड सेकेंड, आपका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला सवाल देखिए कि निम्न में कौन सही है? तो दोनों सही है आपका। ठीक है, क्वेश्चन और आंसर सही से पढ़िएगा, इस बार यही पूछा जाएगा सवाल आपसे। ठीक है, अगला सवाल है आपका कि पालन पोषण की पद्धतियों को प्रभावित करने वाले कारक हैं, तो कौन है? उपयुक्त सभी। अगला सवाल देखिए कि पालन पोषण की पद्धतियों को प्रभावित करने वाले कारक हैं, तो कौन है? उपयुक्त सभी। इस तरह से सवाल पूछे जा सकते हैं। सेम क्वेश्चन देखिएगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपका अगला सवाल आ जाता है दोस्तों, देख लीजिए बहुविकल्पी प्रश्न ये भी है कि अधिगम यानी कि अधिगम का अर्थ है, तो क्या है? सीखने की प्रक्रिया। ऑप्शन नंबर आपका ए यहाँ पे सही हो जाएगा। उसके बाद आपका अगला सवाल है कि अधिगम की प्रक्रिया है, तो क्या है? ये अर्थ आपसे पूछा था और यहाँ पे प्रक्रिया पूछ रहा है, देखिएगा। ठीक है दोस्तों, इसका चेतन हो जाएगा। अगला सवाल है कि अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक हैं, तो कौन सा होगा? आपका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, यानी कि फर्स्ट, फर्स्ट एंड सेकेंड आपका सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपका चौथा क्वेश्चन आ जाता है कि सीखने की प्रक्रिया में शरीर से संबंधित मुख्य कारक हैं, तो क्या है? आयु एवं परिपक्वता। ठीक है, उसके बाद आपका अगला सवाल है, सीखने की प्रक्रिया में शरीर से संबंधित मुख्य कारक हैं, तो क्या है? उपयुक्त सभी। अगला सवाल देखिए, सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले भौतिक कारकों में कौन है? तो उपयुक्त सभी आपका होगा सही। ठीक है, अगला सवाल देख लीजिए, सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले मनोवैज्ञानिक कारक हैं, तो क्या है? उपयुक्त सभी। अगला सवाल है, सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले मुख्य, यहाँ पे देखिएगा दिया हुआ है कि प्रभावित करने वाले, यहाँ पे मनोवैज्ञानिक कारक पूछा है और यहाँ पे जो है कि सामाजिक कारकों में पूछा है। ठीक है, तो आपका उपयुक्त सभी यहाँ पे सही होगा। ठीक है, ध्यान देना है क्वेश्चन और आंसर पे। अगला सवाल देख लो कि अनुभवों के परिणाम स्वरूप हमारे मौलिक व्यवहार में परिवर्तन अधिगम है, तो कौन होगा? आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आपका अगला सवाल आ जाता है कि अधिगम, अधिगम अनुभव तथा प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में होने वाला परिवर्तन है, तो कौन सा सही होगा? आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए कि अधिगम सीखने का सिद्धांत है, तो क्या है? उपयुक्त सभी आपका सही हो जाएगा। अगला सवाल अधिगम से ही है कि अधिगम सीखने का सिद्धांत है, तो क्या है? उपयुक्त सभी। ठीक है दोस्तों, अगला सवाल देखिए कि उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत के प्रव यानी कि प्रव तर्क हैं, तो क्या है? ई एल थाई यानी कि थार्नडाइक। ठीक है, अगला सवाल देखिए कि प्राचीन अनुबंध का सिद्धांत के जन्मदाता कौन है, तो कौन है? पावलव यानी कि पावलव। ठीक है दोस्तों, अगला सवाल देखो कि पुनर्बलन यानी कि पुनर्बलन अधिगम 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 सिद्धांत के प्रवर्तक हैं, तो कौन है? इसका सही आंसर होगा हल। ठीक है, अगला सवाल देखिए कि क्रिया प्रस्तुत सिद्धांत का प्रवर्तक कौन है, तो कौन है? इसकी नर। ठीक है, अगला सवाल देखो, संकेतन सिद्धांत के प्रवर्तक यानी कि प्रवर्तक हैं, तो कौन है? टालमेन, टालमेन। ठीक है, अगला सवाल देखिए कि सृजनात्मक दिया हुआ है, सृजनात्मकता का शाब्दिक अर्थ है, तो कौन है? आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही हो जाएगा। उसके बाद आपका अगला सवाल आता है कि सृजनात्मक किसी नवीन वस्तु का निर्माण एवं प्रणयन करने की क्षमता है, प्रयुक्त यानी कि उपयुक्त परिभाषा किस विद्वान की है, तो किसकी है? इज यानी कि इजरेली एन की। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा नाम टेढ़ा होता है तो आप सभी को अच्छे से जो है कि क्वेश्चन और आंसर मैं बार बार बोल रहा हूँ, क्वेश्चन और आंसर आप लोग अच्छे से देखिएगा। ठीक है दोस्तों, क्योंकि थोड़ा सा इसमें टेढ़ा नाम दे दिया है।
अगला सवाल है कि सृजनात्मक का विकास होता है, तो क्या होता है? उपयुक्त सभी। अगला सवाल देखिए, डेनिस एवं लेमैन के अनुसार सृजनात्मकता कितने वर्ष की अवस्था में चरम सीमा पर पहुंची? तो 30 से 40। ठीक है, अगला सवाल देखिए आपका दिया हुआ है कि बालकों में सृजनशीलता का विकास किस विधि से किया जा सकता है? तो किससे किया जा सकता है? तो आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही होगा। अगला सवाल है कि सृजनात्मकता के विकास के लिए शिक्षक एवं अभिभावक को किन बिंदुओं पर ध्यान देना चाहिए? तो परिस्थिति का निर्माण पर। अगला सवाल देखो कि बच्चों में सृजनात्मकता के विकास के लिए शिक्षक एवं अभिभावक को किन किन बिंदुओं पर ध्यान देना चाहिए? तो आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही होगा। अगला सवाल देखिए कि बाल्यावस्था में सृजनात्मकता की अभिव्यक्ति है, तो कौन है? उपयुक्त आपका सभी सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए कि बाल्यावस्था में सृजन यानी कि सृजनात्मकता की अभिव्यक्ति है, तो कौन सा होगा? आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला सवाल है उपलब्धि के लिए आकांक्षा यानी कि उपलब्धि के लिए आकांक्षा को प्रभावित करने वाले पर्यावरण संबंधित कारकों में, तो कौन सा होगा? आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला सवाल है कि उपलब्धि के लिए आकांक्षा को प्रभावित करने वाले पर्यावरण संबंधित कारकों में, तो कौन सा होगा? आपका विकल्प नंबर डी सही होगा, चारों। ठीक है दोस्तों, अगला सवाल आपका आ जाता है कि उपलब्धि के लिए आकांक्षा को प्रभावित करने वाले व्यक्तिगत कारकों में, तो आपका होगा चारों यहाँ पे भी। उसके बाद दोस्तों अगला सवाल आपको देखिए यहाँ पे इकतीस नंबर कि सृजनात्मक, ठीक है, सृजनात्मक द्वारा बच्चों निम्न कौशल का विकास होता है, तो क्या होता है? उपयुक्त सभी आपका सही होगा। अगला सवाल देखिए दिया हुआ है कि सृजनात्मक द्वारा बच्चों में निम्न कौशल का विकास होता है, तो उपयुक्त सभी, यानी कि ऑप्शन थोड़ा सा चेंज कर देगा, क्वेश्चन सेम रहता है तो। ठीक है दोस्तों, उसके बाद अगला सवाल देखिए दिया हुआ है सृजनात्मक को प्रभावित करने वाले कारकों में, यहाँ पर देखिए तीन सवाल सेम दिया हुआ है। ठीक है दोस्तों, लेकिन थोड़ा ऑप्शन यानी कि जो विकल्प है उसको चेंज किया हुआ है। ठीक है दोस्तों, उपयुक्त सभी यहाँ पे भी है, उपयुक्त सभी यहाँ पे भी है, सेम क्वेश्चन पूछा हुआ है और उपयुक्त सभी ऑप्शन यहाँ पे भी दिया हुआ है। ठीक है दोस्तों, आपको क्वेश्चन और आंसर सही से पढ़ना होगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद अगला सवाल आपका आ जाता है इसी से जुड़े दिया हुआ है कि इनमें यानी कि इनमें से कौन सा सृजनात्मकता का विरोधी कारक है, तो कौन है? आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला सवाल है आपका कि सृजनात्मकता के मुख्य परीक्षण हैं, तो कौन है? उपयुक्त सभी। उसके बाद आपका अगला सवाल है कि अधिगम अस असमर्थतायुक्त बालकों के प्रकार हैं, तो क्या है? छह।
अगला सवाल देखिए कि सीखने की परिस्थिति के तत्व हैं, तो क्या है? उपयुक्त सभी। आपका अगला सवाल आ जाता है दोस्तों कि बालक में सृजनात्मक अभिव्यक्ति में निम्न में से क्या प्रभावी नहीं होता है? क्या नहीं होता? आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, सीखने की विशेषताएं हैं, तो क्या है? उपयुक्त सभी। अगला सवाल है कि निम्न में निम्न में कौन से गुण सृजनात्मक बालक के नहीं हैं? तो कौन नहीं है? समायोजन क्षमता। अगला सवाल देखिए, किसी नई वस्तु का निर्माण कहलाता है, तो क्या कहलाता है? सृजनात्मकता कहलाता है, ठीक है। उसके बाद आपका अगला सवाल है कि बालकों द्वारा कहानी की किताबें कॉमिक्स पढ़ने की आदत प्रभावित होती है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। थोड़ा ये वीडियो बड़ा हो गया है, जिसमें ज़्यादा क्वेश्चन हो गए हैं, लेकिन कोई बात नहीं, आपके नॉलेज के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। अगला सवाल देखिए, कौन सा सृजनात्मकता परीक्षण है, तो कौन है? आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही होगा। अगला सवाल देखिए, सृजनात्मकता का उदय किस अवस्था में होता है, तो किसमें होता है? बाल्य अवस्था में। उसके बाद दोस्तों आपका अगला सवाल देखिए सैंतालीस नंबर, सीखना सीखना विकास की प्रक्रिया है, कथन है, तो किसने किसका है, तो आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही होगा। अगला सवाल देखिए कि थाईडाइक यानी कि थाई थान डाइक ने अपना प्रसिद्ध उपयोग किस पर किया था, तो बिल्ली पर किया था, ठीक है। अगला सवाल देखिए उनचास नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए कि इनमें से कौन सा अधिगम का उत्पादन यानी कि उत्पाद नहीं है, तो कौन नहीं है, ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे सही होगा। अगला सवाल देखिए, तर्क के प्रकार हैं, तो क्या है, ए और बी आपका दोनों सही होगा। अगला सवाल कि दिया हुआ है कि चाम्स्की का सिद्धांत है, तो क्या है, भाषा अधिगम का, ठीक है। अगला सवाल देखिए दिया हुआ है, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है कि गेस्टाल्ट के सिद्धांत का संबंध है, तो किससे हम, सीखना से। तो दोस्तों ये आपका जो है कि पार्ट नंबर 6 था, ठीक है दोस्तों। पार्ट नंबर 7 जो है कि यहाँ से स्टार्ट कर दिया जाएगा। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, ताकि पार्ट नंबर 7, 6, 8 जो भी आए और यूनिवर्सिटी से जो भी अपडेट आए वो आपसे कभी मिस ना हो। धन्यवाद।